हेलो फ्रेंड्स, मैं आपका दोस्त डॉक्टर सुनील कुमार और आप देख रहे हैं Dr Kumar Education clinic. यदि आपको लगातार पेट में दर्द होता है, ABDOMINAL PAIN होता है, आपको स्टिफनेस होती है, वोमिटिंग सेंसेशन होता है और दर्द के कारण आपकी क्वालिटी ऑफ लाइफ प्रभावित हो रही है, आपको क्रैम्प्स आते हैं और आप अनईजी महसूस करते हैं, स्वेटिंग होता है, तो फिर आपको कोई serious problem हो सकती है। तो इसको समझने के लिए हमें सिम्टम्स को समझना होगा, उसके कॉज को समझना होगा। तो आज हम बात करेंगे कि ABDOMINAL PAIN क्यों होता है और ये क्यों हमारी डे टू डे लाइफ में एक नॉर्मल सी प्रैक्टिस हो गई है। बहुत फ्रीक्वेंटली लोगों को ABDOMINAL PAIN होता है और लोग इसको कई बार नॉर्मल gas का पेन मान के नेगलेक्ट भी करते हैं। लेकिन यदि आपको लगातार पेन होता है और वॉमिट आता है, आपको क्रैम्प्स आते हैं और आपके दर्द की डिग्री इतनी है कि आप उसे नहीं सहन कर पाते, आपको कोई दवाई लेनी पड़ती है, तो फिर आपको सावधान होने की आवश्यकता है। फिर आपको कोई serious ट्रबल हो सकती है और उसके पीछे कोई अंडरलाइन कॉज हो सकता है जो कि यदि आपने टाइमली उसको रिपोर्ट नहीं किया तो बाद में वो serious complications even the cancer का रूप ले सकता है। तो सबसे पहले आज हम बात करते हैं कि सिम्टम्स क्या हैं। यदि आपको ABDOMINAL PAIN है तो आपको सडन दर्द होगा, क्रैम्प आएगा और कई बारी दर्द अपना जो एक जगह ना हो के आगे पीछे जाता है, लेकिन कई बारी कंसनट्रेटेड पेन भी होता है, मतलब एक ही हिस्से में लगातार दर्द बना रहता है। थोड़ा बहुत आप मूव करते हैं तो दर्द कम हो जाता है, या फिर आप कोई लिक्विड लेते हैं तो थोड़ा बहुत दर्द बंद हो जाता है, या आप लोकली कोई सिकाई करते हैं या मालिश करते हैं या मसाज करते हैं तो उससे आपके दर्द की डिग्री थोड़ी कम हो जाती है, लेकिन आपका जो रूट कॉज है वो कंटिन्यूसली उधर बना रहता है। तो उसके सिम्टम्स के साथ कुछ कॉजेज़ हो सकते हैं। यदि हम देखें तो हमारा जो ABDOMINAL PAIN है या जो एब्डोमिनल रीजन है उसको बहुत सारे ऑर्गेन्स हैं जो एब्डोमिनल हेल्थ को प्रभावित करते हैं। लाइक पेनक्रियाज है, आपका किडनी है, आपका लिवर है, आपके इंटेस्टाइन है। फिर आपका देखा जाए तो फिर आपके जो पेट की जो गैस्ट्रिक लेयर है, तो ये सारे जो ऑर्गेन्स हैं ये डायरेक्टली और इनडायरेक्टली हमारे पेट के स्वास्थ्य को प्रभावित करते हैं और दर्द का कारण भी होते हैं। मोस्ट कॉमन कॉज जो देखा जाता है वो एपिगैस्ट्रिक हो सकता है, मतलब आपको gas का दर्द हो सकता है, आ, कोई इन्फेक्शन हो सकता है जिसमें मोस्ट कॉमन एच पाइलोरिक है, फिर आपको gallbladder stone हो सकती है, आपका फैटी लिवर हो सकता है, लिवर सिरोसिस होता हो सकता है, लिवर जॉइंडिस हो सकता है, और लिवर फैटी होने के कारण कई बार देखा जाता है कि आपको आ, बहुत ज़्यादा स्टिफनेस होती है, दुखन होती है और दर्द आता है। इसके साथ साथ कई बार पेनक्रियास में स्वेलिंग के कारण दर्द हो सकता है, किडनी में यदि कोई स्वेलिंग है तो आपको दर्द हो सकता है, किडनी का कोई अंडरलाइन इन्फेक्शन या फिर किडनी स्टोन, और उसके साथ साथ किडनी में यदि कोई सिस्ट है यानी कोई कलेक्शन है, कोई टेंडर है, तो उसके कारण भी आपको दर्द होगा। उसके बाद एक पार्ट है आपका जो रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स है उसके कारण menstrual post pre post pain हो सकता है। मेंस्ट्रुअल साइकिल में डिस्टर्बेंस या आपके पीरियड्स का मिस होना या फिर आपके साइकिल का ब्लॉक होना और लगातार पीसीओडी और पीसीओएस के कारण आपका इर्रेगुलर मेंस्ट्रुअल साइकिल और हार्मोनल जो सिक्रीशन है उसमें एबनॉर्मलिटीज़ होना आपके दर्द का कारण हो सकता है। आ, लेकिन ये जब आ, सारे पेन काफ़ी टेम्परेरी होते हैं और यदि इनको हम आ, रिपोर्ट करें और इसका ट्रीटमेंट लें तो ये ठीक भी हो जाते हैं। लेकिन आ, कुछ कॉमन प्रॉब्लम्स हैं जो बहुत ही serious रूप लेती हैं, जैसे gallbladder stone, पथरी का दर्द बहुत ज़्यादा सीवियर होता है, बहुत ज़्यादा उसकी डिग्री होती है, तो आपको कोई ना कोई पेन किलर का सपोर्ट लेना पड़ता है। उसके बाद किडनी स्टोन है, फिर आपका appendix का दर्द है, यानी appendix के अंदर यदि आपका स्वेलिंग आ जाए, सेंसिटिव हो जाए आपका appendix रीजन, तो उसके कारण। फिर पैनक्रियाटाइटिस है, यदि पैनक्रियाज के लेवल पे इन्फेक्शन हो या पैनक्रियाज सेंसिटिव हो जाए या आपके एंजाइम्स का सिक्रीशन एबनॉर्मल हो जाए तो उसके कारण भी जो दर्द होता है वो भी बहुत सीवियर होता है, तो उसमें इमीडिएट हॉस्पिटल मैनेजमेंट की आवश्यकता पड़ेगी। और जनरली ये दर्द वोमिट के साथ, मतलब उल्टी के साथ रिपोर्ट करते हैं लोग, और इसके साथ स्वेटिंग भी होती है और दर्द की जो डिग्री है वो काफ़ी ज़्यादा होती है। फिर कुछ डाइजेस्टिव इशूज़ हो सकते हैं, जैसे indigestion है, कॉन्स्टिपेशन है, क्रोन्स डिसीज़ है, आईबीएस है, फिर आपका अल्सर है, ये सब हो सकता है। और due to the anal anorectal region में जो इन्फ्लामेशन होता है आपके निचले वाले पैसेज में, जहाँ से एनस से हम स्टूल पास करते हैं, यदि उसके अंदर कोई इन्फ्लामेशन है या कोई टेंडर है या फिर कोई आ, आपका पार्ट जो पैसेज है वो पैरालिसिस हो गया है, मतलब वो मसल्स का मूवमेंट कम हो गया है, उसके कारण भी आपको दर्द हो सकता है। तो ये सब सेट ऑफ रीज़न है, कॉजेज़ हैं और इनको समझने की ज़रूरत है। अब हम बात करते हैं कि इन्वेस्टिगेशन क्या हो सकता है। यदि इस तरह का कोई दर्द है तो फिर क्या सेट ऑफ इन्वेस्टिगेशन होगा। सबसे पहले ultrasound, LFT, KFT and CBC routine, ये जांचें होंगी आपकी। उसके बाद यदि अल्ट्रासाउंड में और आपका आ, kidney function test, liver function test में भी नहीं बात समझ आती है, सिम्टम्स के आधार पे, यानी पूरी हिस्ट्री लेनी होगी पेशेंट की, सिम्टम्स को देखना होगा, फिजिकली एग्जामिन करना होगा, और उसके बाद भी यदि कोई डायग्नोसिस नहीं बनता है तो फिर एंडोस्कोपी एंड the colonoscopy एक ऑप्शन होता है, जिसमें कि इंटरनल पिक्चर हमें मिलेगी, जिससे कि हम बेटर असेसमेंट कर सकते हैं और सिम्टम्स को आ, उसके साथ हम एसोसिएट करके एक प्रॉपर डायग्नोसिस बना सकते हैं। और जो अंडरलाइन कॉज है, जो डायग्नोसिस है, उसके आधार पे फिर आपका ट्रीटमेंट होगा। बट टेम्परेरी कुछ रिलीफ मिल सकता है आपको। डिहाइड्रेशन को कम करें, यानी अच्छे से लिक्विड डाइट लें, प्लस फ्रीक्वेंट मील लें, हर तीन घंटे पे हल्का हल्का सॉफ्ट डाइट लें, जिसमें कि आपका वेजिटेबल्स रिच फूड होना चाहिए। सब्जी खा सकते हैं, खिचड़ी दलिया खा सकते हैं, पोहा खा सकते हैं, चपाती खा सकते हैं और फैट फ्री कर्ड आप ले सकते हैं। That is a easily digestible food. So natural food लें, प्लस ओवर ईटिंग ना करें, डिहाइड्रेशन को सबसाइड करें। उसके बाद यदि आपको लगातार प्रॉब्लम बनी रहती है तो फिर आपका जो ट्रीटमेंट है वो एंटीबायोटिक से होगा या फिर आपका जो अंडरलाइन कॉज है उसको डील करना होगा। सर्जरी भी एक ऑप्शन हो सकता है और कुछ समय के लिए एंटीबायोटिक थेरेपी भी एक ऑप्शन हो सकता है, बट ये सब डिपेंड करेगा कि आपका इन अंडरलाइन कॉज क्या है। उसके बाद आता है कि प्रिवेंशन क्या है। प्रिवेंशन और मैनेजमेंट, बेटर प्रिवेंशन मैनेजमेंट यही है कि आप डाइजेस्टिव सिस्टम को नॉर्मलाइज रखें, कोई कंजेशन ना होने दें, कोई ब्लॉकेज ना बनने दें, कोई टेंडन ना बनने दें। आप अपने वेट को कंट्रोल रखें, डेली बेसिस वॉक करें, प्लस अच्छे से लिक्विड और फाइबर डाइट लें, plus smoking, excessive tea, coffee and alcohol को इमीडिएटली कट डाउन करें। तो इससे आपको प्रिवेंशन भी होगा और आपको यदि कोई प्रॉब्लम डायग्नोस्ड हो गई है, यदि कोई आपको अंडरलाइन कॉज है, तो उस कॉज को भी सबसाइड करने में, आपकी प्रॉब्लम को ट्रीट करने में ये डाइटरी जो आपके रिस्ट्रिक्शंस है और जो आप नेचुरल मेथड्स अपनाएंगे वो डायरेक्टली हेल्प करेगा। Thank you very much and take care yourself.